हम और आप दिगंबर जैनाचारिय श्री पूच्पात स्वामी ब्रचित जैनेंद्र व्याकरण का अध्यन कर रहे हैं और इस जैनेंद्र व्याकरण के अध्यन में हम और आप दीरग इकारांत सब्द हमारे बीच में हैं उन सब्दों की पिक्रिया को आत्म साथ करने के लिए दो सूत्र हमारे बीच में हैं सिनू दू भरवाम यवो रची यवोव और दूसरा सूत्र है ये दोनों सूत्र जो हमारे बीच में आये हुए हैं इसके पूर्व सत्र में भी हमने इनी दोनों सूत्रों की चर्चा और व्याक्या आपके बीच में रखी आज हमें उत्र उपसर्ग पूर्वक नी धातू हमारे बीच में हैं और दौनों सब्द जब मिल जाते हैं तो सब्द बन जाता है उन्नी और इस उन्नी सब्द के माद्यम से हम रूप सिद्ध करने जा रहे हैं यहाँ पर उस सूत्र के माद्यम से यद्द पी आपको ये समझ में आएगा कि उन्नी ये सैयोग से सहित है परन्तों ये सब्द सैयोग सहित नहीं है क्योंकि धातू पूरों में नी है उत्वप सर्ग है और उत्वप सर्ग के बाद सब्द बन गया है उन्नी पंच में पंचमाज सूत्र के माद्यम से उसको ना देख कर सब्द बन गया उन्नी अब उन्नी सब्द के रूप जो चलेंगे देखने में समझने में हमें ऐसा प्रतीत होता है कि ये दीर्ग इकारांत सब्द संयोग से सहत है और संयोग से सहत होने के कारण हमारा जो उपर का सूत्र है जो आपको 190 नंबर का सूत्र दिख रहा है इस सूत्र के माद्यम से आपको ये आदेश करना है ऐसा आप समझ सकते हैं परंतु एरगी वाक्चादगों सुधियाह इस सूत्र के अंत्रगत ही ये सब्द है क्योंकि यह आचारवगवन्त कहते हैं नी गी पूर्वात उंग उन्नेती ती उन्नी ये गी माने उपसर्ग जो उत है उस पूर्वाक ये सब्द हमारे वीच में आया है उन्नी तो यह पर इस सूत्र के माद्यम से एरगी वाक्चादगों सुधियाह इस सूत्र के माद्यम से हमें श्वरवाली जो विवक्तियां आती हैं, श्वरवाली विवक्तियों का मतलब है अउजस, अम, अउसस, ता, गे, गसी, गस, ओस, आम, गी, इन विवक्तियों के होने पर हमें इके इस्तान पर या आदिस करना है बेंजन वाली विवक्तियों आने पर उनको जोड़ देना है, तब उन्नी, धन्सी, सरप्रतम, सस, सजुसोरी, सूत्र के मात्यम से, साके इस्तान पर रादेश करेंगे और रादेश के बाद में बिरामे बिसर्जनिया हा, सूत्र के मात्यम से, बिसर्जनिया आदेश होकर, पहला सब्द बन जाएगा उन्नी, अववादी वक्तियों के आने पर, एरगी वाग्चा दुगव सुदिया हा, सूत्र के मात्यम से, इके इस्तान पर रादेश होकर, प्रियोग बनेगा उन्न्योव, जैस्विवक्ति के आने पर, एरगी वाग्चा दुगव सुदिया हा, सूत्र के मात्यम से, इके इस्तान पर यादेश होकर, और सजुसोरी और वाग्रामे विसर्जनिया हा, सूत्र लगा कर, अज्जीनम परेन सैयोज्यम, से सब्दों को जोड़ देने पर, बववचन में सब्द बनेगा उन्न्याहा, संबोधन में भी, इसी प्रकार से, हे उन्नी, हे उन्योव, हे उन्न्याहा, दो बार ना है, दोनों बार ना का ध्यान रखना है उच्चारण के समय, पर अम्बिवक्ति के आने पर, एरगी, वाक्चा, दुखों, सुधियाहा, अब इतने को ध्यान दखना है, इस सूत्र की पिक्रिया को करते समय, सरप्रतम हमें अच्ची को यन, सूत्र की प्राप्ति करना है, और सिनू, धू, भृवाम, यवो, रची, यवो, सूत्र के मात्यम से ये आदेश की प्राप्ति करनी है, फिर जाके हमें एरगी वांग चादगो सुदियाः सुतर के मादन से यादेश करना है सिदा सिदा यादेश नहीं करना है पहले अची को यण सूत्र की प्राप्ति और सुनू धूब्रवाम यवोरची यवोव सूत्र से ये की प्राप्ति और उसके बाद में सूत्र लगाना है एरगी वाग्चा दुगों सुदिया इसके मात्यम से हमको यादेश करना है तो अम विवक्ती के आने पर उन्यम ऑविवक्ती के आने पर उन्यव और पिर जस और सस्व वक्ति के आने पर उन्या हां का विवक्ति के आने पर एरगी वाक्चा दोगो सुदिया हां सुत्र के माद्यम से या आदेश होकर प्रियोग बनेगा उन्या अब भ्याम आधिवक्ति के आने पर हमें कुछ भी नहीं करना है उन्नी भ्याम उन्नी भी ही अब गेम व्यक्ति के आने पर गेम डुमbn से बचता है अंन्य लÂननी भ्याम उन्नी भ्या mphर गसीव वक्ति के आने पर अस बचेगा और फिर हम एरगी वाक्चा दूगों सुदिया शुत्र से यादिश करेंगे तो सब्द बन जाएगा उन्निय भ्याम भ्यास में उन्निभ्याम उन्निभ्या उन्निभ्या पंच्मी में उन्नियाह उन्निभ्याम और उन्निभ्याः पंच्मी में सश्टी में भी उन्नियाह उन्नियोह उन्नियाम अब यहाँ पर सुब वक्ति जब लेकर आएंगे तो सुब गी वक्ति सक्तमी के एक वचन में गी वक्ति जब लेकर आएंगे तो हमें ध्यान दखना है गेरामिवाम्नी ब्या इस प्रकार से एक सूत्र था और सूत्र के माद्यम से अंत में नी सब्द हो तो उसके होने पर गी के इस्तान पर आम आदेश होता है आम जाते अस्ती लक्षमी सब्द में लेकर आए थे तो वहाँ पर गी के इस्तान पर आम किया था तो यहाँ पर भी जो गी वे वक्ति हो उसके इस्तान पर आम आदेश करेंगे और एर्गी वाक्चा दुगो सुदिया सुत्र के माद्यम से इके इस्तान पर यादेश अज जीनम परेन संयोज्यम के माद्यम से जोड़ देंगे तो वन जाएगा उन्याम और ओस्व्यवक्ति के आने पर उन्यों हो और सुब्यवक्ति के आने पर नामी कर परहा प्रते विकारा गमस्ता हा सी सम्नु विसर्जनिय सांतरोपी सूत्र के माद्यम से दंत सकार को मूर्धन सकार आदेश हो जाएगा तो सब्द बन जाएगा उन्नी सूहू अब इस प्रकार से गी और पूरवक्त सब्द की सिद्धी हो जाती है इसी प्रकार से पर्णी प्रकष्टम ध्यायती ती प्रधी इसी प्रकार से प्रधी मने अच्छी धी अच्छी बुद्धी इसके भी रूप समझना चाहिए अब ये ध्यान दखना सूत्र में केवल सुदिया हा सुदी सब्द को यादेश नहीं होगा अर्ताथ सुदी सब्द के तो ये आदेश होगा परंतु प्रधी सब्द में कोकि इसमें अंतमें सयोग नहीं है दीरगी इकारांत सब्द है और प्राउपसर्ग पूरवक है जैसे उत उपसर्ग पूरवक नी धातूती ऐसे ही प्राउपसर्ग पूरवक हमारे वीच में धी धातू है धी तो बन गई है ध्यें धातूती ध्यें ही तो प्रदी जो सब्द है वो दीरगी इकारांत है और दीरगी इकारांत सब्द में ये पूर्लिंग सब्द है अच्छी बुद्धी वाला व्यक्ती प्रदी कहलाता है सुतंतर रूप से यदि हम धी के रूप चलाएंगे तो वह इस्त्री लिंग कहलाएगा प्रावसर्ग पूर्वक चला रहे हैं इसलिए पूर्लिंग सब्द है अच्छी धी मने अच्छी बुद्धी वाला तो यहाँ पर इश्नु धूब्रवाम यवोर रची यवोव सुत्र की प्राप्ती से ये आदेश होना है अच्छी को याँ सुत्र से यहा की प्राप्ति होना है और सुत्र से यह आदेश की प्राप्ति है परंतु एरगी बाग्चा दगों सुधिया सुत्र की सर्थ मिलने से इसको इके स्तान पर यहा आदेश होगा तब अजाएगा प्रध्यव तब प्रधी धन्सी सर्प्रतमस सजूसोरी और ब्रामे विसर्जनिया तब सब्द बन जाएगा प्रधी अव विवक्ति के आने पर शिनू धू ब्रवाम यवोर अची यवोव और अची को यण इन दौनों सूत्रों की करमसा प्राप्टी होने के वाद एरगी वाग्चा दुगों सुधिया सूत्र के मात्यम से प्रधी में रहने वाली जो ही है उसको यादेश होकर बनेगा प्रध्यव जस्व वक्ति में भी एरगी वाग्चा दुगों सुधिया से यादेश हो जाएगा तो प्रध्या संबुद्धी में भी इसी प्रकार से हे प्रधी, हे प्रध्यव, हे प्रध्या अम आदिव वक्ति के आने पर प्रध्यम, प्रध्यव, प्रध्या प्रध्या, प्रध्यव, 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 प्रध्य, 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 प् प्रधी भ्याहा सश्टी में प्रध्याहा प्रध्योह प्रध्याम अब यहाँ पर गीव वक्ति आ रही है अब गीव वक्ति के आने पर यह ध्यान दखना है यापर अच्ची को यहन सुत्र की प्राप्ति है स्वेको धी सुत्र की प्राप्ति है शिनू धू ब्रभाम यवो रची युवाउ सुत्र के माद्यम से ये की प्राप्ति है परंतु एरगी वाग्चाद गोई सुदिया सुत्र के माद्यम से इके इस्तान पर यादेश होगा और ये विशेज ध्यान दखना कि गेराम मेवाप निब्या सुत्र यहाँ पर नहीं लगेगा क्योंकि वो के वाद नी सब्द से या गी और आपके लिए गी के इस्तान पर आम आदेश करता था तो यहाँ पर जो प्रधी सब्द है वो इस्त्रिलिंग नहीं है और अंत में नी धातू भी नहीं है इसलिए जो गी वे वक्ति में रहने वाले को अपन आओ आदेश करते थे वो आदेश नहीं होगा केवल इ जाकर मिल जाएगी अज्जीनम परेन सैयोज्यम तवन जाएगा प्रधी धायाई प्रधी और उस व्वक्ति के आने पर प्रध्यो हो और सुब्वक्ति के आने पर नामी करपरा प्रतेविकारा गमस्ता सीसम्नू विसर्जनिये सांतरोपी सूत्र के मात्यम से प्रधी सूहू ये प्रियोग सिद्ध होता है जैसे हमने ग्रामनी जैसे हमने उन्नी सब्द के रूप चलाए थे ऐसे ही सेना उपद रहते हुए नी धात्यों के रूप चलाएंगे तो सब्द बन जाएगा सेनानी अब सेनानी सब्द में अनेक स्वर हैं अनेक अच हैं और अनेक अच होने के कारण एके इस्तान पर या आदेश की प्राप्ति है या ही होगा यह नहीं होगा क्योंकि आपर संयोग से रहत है अनेक अक्षर है और अंत का अक्षर संयोग से रहत है तो संयोग से रहत होने के कारण इस सेनानी सब्द के रूप भी ग्रामनी और नी सब्द के समाने ही सिद्ध होते हैं ऐसा जानना चाहिए जैसे शी विवक्ति के लाने पर विशर के आदेश हो जाएगा तो बनेगा सेनानी अव विवक्ति के आने पर अची को यण और सिनू धू भ्रवाम यवोर अची यवव सूत्र के माद्य हम से वव आदेश की प्राप्ति होने पर ये आदेश की प्राप्ति होने पर एर की वाक्चाद हो सुधिया हा सूत्र से यादेश होकर सब्द बन जाएंगे सैनान्यव अब सरवाली विवक्तियों में हमें एके स्तान पर के वल यादेश करना है एर की वाक्चादों सुधिया हा तो सैनान्यव सैनान्यव संबोदन में वी इसी प्रकार से हे सैनानी हे सैनान्यव ए सैनान्या हा अम जितिया दिप्रवक्ति में सैनान्यव सैनान्यव तिर्टिया व्यवक्ति में शेनान्या, शेनानी भ्याम, शेनानी भीही, शेनान्ये, शेनानी भ्याम, और शेनानी भ्या, में सेहनाण नियां यह गईसें आनिभ्याम मैं possa आ नियाह गईस्टी में सेहन निया हब एभ सबत्मी में को तुमলे में भाप निभ्या वहाँ पर गी के इस्तान पर आढम आदेश होजाएगा आम और ई के इस्तान पर गी के इस्तान पर आम तो सैनान्याम सैनान्योह और नामी कर परह प्रत्तै 120 करह कमस्ता सी समनु विसरजनिय सांतरोपी सूत्र के माद्यम से सैनानी सू ये सब्द की सिद्धी होती है इन दोनों सूत्रों को पुना एक बार समझ लीजे सुनु धू भृवाम यवो रची यवो एरगी वाग्चा दुगों सुदियाहा ये दोनों सूत्रों कातंत रूप माला के अनुसार अनेक आक्षरियोस्टों सहियोगाद यवोव ये सूत्र जो काम करता है वही ये सूत्र करेगा एरगी वाग्चा दुगों सुदियाहा और जो दूसरा सूत्र है जो धातु सम्मंदी होती है उसके लिए ये और वादिस करता है उसके लिए सूत्र है शुनू धू भ्रवाम यवो रची युवव तो इस प्रकार से इन दोनों सूत्रों को पहले अर्थ अच्छे से समझने पर दीरगी इकारान ते पुरलिंग सब्दों को आप व्यवस्तित चला सकते हैं उपर का सूत्र और नीचे के सूत्र में गी माने उपसर्ग पूर में हो बाक माने उपद कोई होना चाहिए और जो यात लिखा है यात ने की चात चाहिए चात परो चा माने अभ्यास से परे तो अभ्यास हमें कहां मिलेगा ये असार धातु धातु पिकरण जब पढ़ेंगे तिगंत के बाद मिगंत पिकरण पढ़ेंगे उस समय हमारे ये सब चीज़े सूत्र दोनों आएंगे तो यहाँ पर दीर की इकारांत सब्दों में इन दोनों सूत्रों की ब्याक्या को थोड़ा अच्छे से समझने के बाद आप कोई भी सब्द को सहस्ता में चला सकते हैं प्रियोग सित्य कर सकते हैं अगला सब्द हमारे बीच में आएगा सुधी सुधी सब्द में अनेक स्वर हैं और अनेक स्वर संयोग से रहत हैं परंतु सूत्र ख़दी कहता है के एरगी मागचा दुगों सुधिया ये सुधिया के पूछ बीच में जो जगह खाली है वो अवग्रे खंडा कार की जगह है जो इस पीडियाप फाइल में नहीं आई है और कातंत रूप माला के लिए सुतंत रूप से एक सुत्र दे दिया गया है सुधी यानि कि सुधी सब्द की एके इस्ताहन पर या आदेश ना होकर ये आदेश होगा स्वरवाली वक्तियों के होने पर तो ऐसे सुधी सब्द की चर्चा अगले सत्र में आपके बीच रहेगी तब तक के लिए जैजनेंद्र, वंदना, सबका यतायोग, अविवादन